कि इस देश में लगा था एस्सी एस्टी ओविस्टी मैनोर्टी के लोग ही हांसिय पड़ नहीं रहे हैं महिलाएं भी राधिती कुरूप से और समाजी कुरूप से हांसिय पड़ रही हैं और जब भी पेट्यार की हो या नियुरंग पूस्टाशक हो या जब भी फंडामेंटलिजम आगे बढ़ता है तो महिलाएं सबसे ज्यादा सिकार होती हैं लेकिन इस बार अधुत हो रहा है महिलाओं ने खुद जंडा उठाया है और पूरे देश में वह यात्रा निकाल हैं सरकार के खिलाफ फंडामेंटलिजम के खिलाफ और किसी भी तरह के डिक्टेटर से पिखला और उसका नारा दिया है मुहोंने बाते अमन की यह मेरे साथ बोस्टर है और देश भर में रही हुई है यह कवरी मैंने किया था शबनम हासमी जीन है जिनकों इसको रचा और पहले प्रिस कांफरेंश से लगब तीन महीना हो गया हुगा है और उसके बाद जब बहुत दिली से रवाना हुई थो क्या रिस्पांस है यात्रा कहां कहां पहुंची है किसी पर पाफ करेंगे मैं शुक्री आजिसन दस्तर से बात करने करी है कहां कहां आपका कारवा भी देखिए यह पांच कारवा बीस सितंबर को शुरू हुए थे एक दिली से शुरू हुआ था एक केरल से एक तमिल नाडू से कश्मीर से और एक आसाम से तो मैं केरल वाले के साथ ट्रावल कर रही थी कल आई हुए सिर्फ दो दिन के लिए दिली तो केरल वाला कारवा आप पूरा केरल करनाटका महराश्टरा क्रॉस करके कद गुजरात में एंटर कर गया है अचा गुजरात में जी गुजरात में बहुत बढ़ी है रिस्पॉंस्बिल यह कुछ तस्वीर आप देख सकते हैं जो उसी कारवा की रह और महिलाओं का कारवा है यह कितने महिलाओं के है यह टोटल सौ के करीब महिलाएं है जो अलग-अलग राजियों में जा रही है अलग-अलग कारवा के साथ है और सारे कारवा जो है अब सोलवा दिन खतम हो गया है कारवा का तो बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है टोटल दोसों से जादा शहर और गाउं कवर कर करता हुआ यह कारवा और पांसो से अधिक कारिक्रम करता ही हुए यह 13 अक्तूबर को दिल्ली पहुंचेगा और 13 अक्तूबर को दिल्ली में इसका कल्मिनेशन होगा पार्रिमेंट स्ट्रीट के उपर राजस्थान चातिसगर और मत्मर्देश में चुनाव है बड़े पारिक को और 36 गड़ में आज शाम को एंटर कर रहा है कारवा नौर्थीस्ट में पूरा आसाम का जो है वो ट्रावल कर चुका है रिस्पॉंस जहां भी है कारवा वहां बहुत अच्छा है मध्यप्रदेश में भी आज जबलपूर में कारवा पहुंचा है रिस्पॉंस बहुत हमने जो सोचा था जैसा रिस्पॉंस होगा उससे बहुत जाता है क्योंकि हमने सोचा था कि पांच कारवा निकल रहे हैं लोगों तक पहुंचेंगे हमको यह उमीद नहीं थी कि हर शहर में सैक्णों लोग आएंगे और दसियों ग्रूप मतलब हर जग आएंगे लोगों में बहुत बेचैनी है लेकिन यहां यहां यह भी मैं कहना चाहूंगी कि यह शाइद पहली बार हो रहा है कि औरते निकली है पांच कारवा लेके और मुद्धों के मुद्धों पे कम बात हो रही है हम बात कर रहे हैं राजबीती की हम बात कर रहे हैं लोगतंत्र को बचाने की हम बात कर रहे हैं अपने सम्मिधान को बचाने की और हम बात कर रहे हैं नई पीड़ी के लिए उनका जो रहने का अपनी तरह रहने का हक है उसको बचाने की और हिंसा के खिलाफ और नफरत के खिलाफ ये हमारे में मुद्दे हैं नौजवानों का मुद्दा भी एक में मुद्दा है जहां पे हो कैसे जीना चाहते हैं कैसे रहना चाहते हैं क्या पहनना चाहते हैं और किस से महुपत करना चाहते हैं उनके हक को बचाने के ल लोग जो सुप्रीम कोट के चार्ज जजिस ने अपील की है उसके बारे में भी बहुत गहराई से सोच रहे हैं कि हमारी जिम्मेदारी है लोग तंत्र को बचाने की और जो महिलाओं पे जिस तरह के गांग रेप्स हो रहे हैं उसके उपर भी बहुत बेचैनी हैं डिदी मॉन एक अखबारों में भरी होई है जिस तरह के लखनाओ के अखबारों में ध्युका नाडू अंधरा तेलंगाना हर जख़ा लोकल अखबारों में खबर भरी होई हैं लोकल चैनल्स पे भी बहुत जगा दिखाया गया है लेकिन नैशनलह निउस जो है अभी एक टीवी 18 जो है नेटवर्क उसमें एक उनलाइन बहुत अच्छी ख़बर आई है और भी जगह आ रही है लेकिन जिस तरह से इसको उठाना चाहिए था नैशनल नेटवर्क को वो अभी नहीं उठा रहे है तुझे के पैंगलूरू और हुखली यह तमाम पर पुलहापूर महरास्तु पालणपूर देलिया पहुंची है पुझ गांदीनगर्ण नहीं मैं सिर्फ बीच में दो दिन छोड़ की कार्वा को आई हूं अभी कार्वा जिसमें मैं ट्रैवल कर रही थी वो कार्वा आज अभी भरूच पहुंचा है सूरत पहले उसने सोंगर्ण का ट्रैवल हिलाका सूरत उसके बाद कीम एक जगा है सूरत और भरूच के अब भरूच पहुंचने वाला है कार्वा यहां पहुंच चुका हुआ हुआ है जो मीडिया खास पर फोनिक मीडिया ने चीज़ रगाए जो और रचा था इस पर बात में क्या लग रहा है तो प्यकर लाइब इस ची बात हो रही है बलकि मैं आपको इब बताओंगी एक कॉलेज में यूनिवर्स्टी में पूने की एक यूनिवर्स्टी में हमारे साथ इक गुच्रात की महिला है वो अपने वो जमीन पर गाम गरती उन्होंने अपने अनुभव शेयर कि हमारे गाउं में आज भी बिजली न दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि बहुत डेवलफ्ट है गुच्रा तो ऐसे सारे प्रश्ट में हो रहे हैं और जो हमारे हम जिन में मुद्धों को लेके चल रहे हैं वह उन मुद्धों पर भी बहुत जम के बातचीत हो रही है हर जगह और हर जगह बहुत अच्छा response है हुआ ही एक नाराजगी में लोगों में लोगों में लोगों को मिलता है नफरत के बदले लोग प्यार ममपत की बात की बात आरे तो लोगों में नराज़ की वह आ रहे हैं तो लोगों में नराज़की तो है और हर जगह ये ब्रेशन हो रहे हैं कि जो कुछ कहा गया था वो जमीन पर नहीं उतारा गया है जो प्रॉमिसिस किये गए हैं उनका कुछ दिखाई नहीं दे रहा है और जहां हम जा रहे हैं वहां गरीबी भी दिखाई दे रही है अभी जैसे एक कार्वाइश मोतिहारी में था आज वह सुभा बिहार के और जगाओं पे हैं तो वहां से जो फोटोग्राफ सारी है घुर्बत है और गरीबी जो है वह जो कहा गया था तो यह समापन इसका दिल्ली में कर रहे हैं, वो थ्रावाद आदी जेश को तो सुभा आगे दिन का हम एक शेरिंग का पूरा दो घंटे का टाइम रखेंगे, जब एक दूसरे से हम बाचीज कर सके और आगे की प्लानिंग कर सके, क्योंकि दो सो शेहरों में कारेकरम हुआ है, तो दो सो शेहरों में नेटवर्ग भी साथ जुड़े हैं, तो इसको आग सके प्लिमेंट स्टीट पर एक पप्लिक मीटिंगी जाएगी उसमें सारे कार्वा के सदर्से भी अपनी बात है, 13 October, 13 October को दिली के पार्लामेंट स्टीट पर जो पूरे देश से जो कार्वा निकला ता, चाह रिजन में लोग निकले ते और पांच जगों से और इन्हों न स्टीट के पार्लामेंट स्टीट पर आईए और ये पूरी तरह से नहिलाओं ने अपने कदम पढ़ाए हैं और वो साफ साफ कह रहे हैं कि ये बिल्कुल प्रेटकल एजन्डा है और लोगतंत बचाने की लड़ाई है, शुक्रिया में वार्फिर हम जो बात करें शुक्रि है कि हर खबर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें